Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, आज मैं blood group and RH factor के बारे में डिटेल में बताने वाली हूँ। इसके बारे में पूरा जानने के लिए आप वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा। एंड दोस्तों, यदि आप Physical Education के किसी भी competitive exams TGT, PGT, KVS, NVS, CLT का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग कर रहे हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियो सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन कर सकते हैं। एंड डेली बेसिस पे एमसीक्यू क्वेश्चन का प्रैक्टिस कराया जाता है। तो दोस्तों चलिए चलते हैं आज के टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे ब्लड ग्रुप के बारे में। जैसे कि दोस्तों रक्त वर्ग की खोज सर्वप्रथम कार्ल लैंडस्टीनर ने उन्नीस सौ में किया था। उन्होंने पता लगाया कि आरबीसी की कोशिका तथा प्लाज्मा में एक विशेष प्रकार का प्रोटीन पाया जाता है जिसे एंटीजन और एंटीबॉडीज कहते हैं। दोस्तों ये प्रोटीन जो है एंटीजन और एंटीबॉडीज, एंटीजन जिसे प्रतिजन बोलते हैं और एंटीबॉडीज जिसे प्रतिरक्षी भी बोलते हैं। तो एंटीजन जो ए और बी एंटीजन आरबीसी यानी आरबीसी के बाहर पाए जाते हैं। दो प्रकार के, ए प्रतिजन और ए बी प्रतिजन, यानी ए एंटीजन और बी एंटीजन। इसको गोले पर दर्शाया जाता है, ठीक है, एंटीजन को गोले पर दर्शाया जाता है। एंड एंटीबॉडी जो होता है जिसे प्रतिरक्षी भी बोला जाता है, इस ये प्लाज्मा में पाया जाता है। ए प्रतिरक्षी यानी ए एंटीजन एंटीबॉडीज और बी एंटीबॉडीज, इसको वाई से दर्शाया जाता है, ठीक है, इसको वाई से दर्शाया जाता है। जैसे कि दोस्तों किसी भी व्यक्ति के ब्लड ग्रुप का जो निश्चय होता है, निर्धारण होता है, वो उसके एंटीजन यानी कि प्रतिजन की उपस्थिति के आधार पर किया जाता है। जैसे कि दोस्तों ए को त्रिभुज से और बी को कर्व से दर्शाया जाता है। जैसे कि ए को प्रतिजन जो है यानी कि एंटीजन जो है, अगर ए एंटीजन है तो गोले पर त्रिभुज से दर्शाया जाएगा और ए एंटीबॉडीज है तो वाई पर त्रिभुज से दर्शाया जाएगा। अब बी ग्रुप है तो बी एंटीजन है तो उसको कर्व से दर्शाया जाएगा। बी ग्रुप को कर्व से दर्शाया जाता है। जैसा कि बी ग्रुप यदि है तो उसका एंटीजन ए होगा और एंटीबॉडीज बी होगा, तो बी ग्रुप को एंटीजन जो होता है वो गोले पर दर्शाया जाता है, तो बी ग्रुप को गोले पर कर्व से दर्शाया जाएगा और वाई पर अगर बी एंटीबॉडीज है तो वाई पर कर्व से दर्शाया जाएगा। दोस्तों जैसे कि अगर एंटीजन ए है तो एंटीबॉडीज बी आएगा, यदि एंटीजन बी है तो एंटीबॉडीज ए आएगा, यदि एंटीजन ए और बी ए भी है तो कोई एंटीबॉडीज नहीं आएगा, क्योंकि ए और बी दोनों एंटीजन हो गया तो एंटीबॉडीज के लिए कुछ बचा ही नहीं, तो एंटीबॉडीज कोई नहीं आएगा ए बी ग्रुप में, ठीक है।
यदि एंटीजन ओ है तो उसमें कोई एन, तो यदि रक्त वर्ग ओ है तो उसमें एंटीबॉडीज ए और बी दोनों आएगा, ठीक है, एंटीबॉडीज ए और बी दोनों आएगा। जैसा कि दोस्तों कार्ल लैंडस्टीनर ने एंटीजन यानी प्रतिजन की उपस्थिति के आधार पर रक्त वर्ग को चार वर्गों में बांटा है, ए, बी, ए बी और ओ। रक्त वर्ग में एंटीजन व एंटीबॉडीज दोनों समान नहीं हो सकते, क्योंकि रक्त वर्ग में, रक्त में सम्मोहन हो जाएगा और रक्त आगे नहीं बढ़ पाएगा और आपस में फंस जाएगा और व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी। जैसा कि चित्र में दिखाया गया है कि रक्त वर्ग ए में एंटीजन ए है और एंटीबॉडीज बी है, और रक्त वर्ग बी में एंटीजन ए बी है और एंटीबॉडीज ए है। यानी कि जैसे कि रक्त वर्ग ए है तो एंटीजन के आधार पर रक्त वर्ग का निर्धारण होता है, तो उसके लिए ए है तो ए एंटीजन होगा और बी एंटीबॉडीज होगा, तो रक्त वर्ग ए वाला रक्त वर्ग ए वाले को ही वह रक्त दे सकता है। रक्त वर्ग बी में एंटीजन बी है और एंटीबॉडीज ए है, तो जो उसका एंटीजन होगा उसी को रक्त दे सकता है, तो बी रक्त वर्ग वाला बी रक्त वर्ग वाले को ही वह रक्त दे सकता है। एंड रक्त वर्ग ए बी जो है उसका एंटीजन ए बी है और एंटीबॉडीज कोई नहीं है, तो एंटीजन जो रक्त वर्ग ए बी है उसका एंटीजन ए और बी दोनों है, इसलिए यह सबका रक्त ले सकता है, इसीलिए इसको सर्वग्राही बोला जाता है, यूनिवर्सल रेसिपिएंट। एंड रक्त वर्ग ओ जो है उसमें एंटीजन कोई नहीं है और एंटीबॉडीज ए और बी दोनों है, इसलिए यह सबको रक्त दे सकता है। जैसा कि दोस्तों ए बी रक्त वर्ग वाला ज्यादा बीमार पड़ता है और ओ रक्त वर्ग वाला बहुत कम बीमार होता है। जैसा कि दोस्तों माइक्रोस्कोप से देखने पर सेम इसी तरह दिखता है, जिससे कोई भी ब्लड ग्रुप को पहचान सकता है। जैसे कि दोस्तों ब्लड चढ़ाने के लिए दोनों व्यक्तियों का सेम सेम एंटीजन होना चाहिए और दोनों व्यक्तियों का ब्लड ग्रुप जो है वो सेम सेम होना चाहिए। जैसे कि ए रक्त वर्ग का व्यक्ति बी रक्त वर्ग को रक्त नहीं दे सकता, क्योंकि ए का एंटीजन बी के एंटीबॉडीज में फंस जाएगा और बी का एंटीजन ए के एंटीबॉडीज में फंस जाएगा।
ठीक है, रक्त दिया किसको जा सकता है? जैसे ए वर्ग का व्यक्ति ए वर्ग को दे सकता है, बी वर्ग का व्यक्ति बी वर्ग को दे सकता है, ए बी वर्ग का व्यक्ति सबका ग्रहण कर सकता है, ए बी सर्वग्राही होता है, किसी भी वर्ग से रक्त ले सकता है, इसीलिए इसको यूनिवर्सल रिसिपिएंट कहते हैं। एंड ओ रक्त वर्ग का व्यक्ति जिसे वो को सर्वदाता बोला जाता है, सबका सबको रक्त दे सकता है किसी भी वर्ग को, इसलिए इसको यूनिवर्सल डोनर बोला जाता है। तो ये हम बात की है ब्लड ग्रुप की। अब बात करते हैं RH factor क्या है। जैसा कि दोस्तों कार्ल लैंडस्टीनर और विनर ने 1940 में रिसस बंदर पर, जो लाल मुंह वाला बंदर होता है, उस पर प्रयोग किया। ठीक है, उस पर प्रयोग किया और उन्होंने एक चौकोर आकृति उस पर देखा, उसका नाम रखा आर एच। और ए आर एच चौकोर आकृति जिसमें पाया गया, जिसमें उपस्थित था, उसको आर एच पॉजिटिव बोला गया, जिसमें उपस्थित नहीं था उसको आर एच निगेटिव बोला गया। जैसे कि दोस्तों बायोलॉजिकल भाषा में जिसमें कोई चीज उपस्थित होता है तो उसे पॉजिटिव बोला जाता है और जिसमें कोई चीज उपस्थित नहीं होता है उसे नेगेटिव बोला जाता है। जैसे कि दोस्तों विनर ने पहली बार देखा कि रिसस बंदरों में एक चौकोर रचना पाई गई, उसे ही इन्होंने आर एच नाम दिया। इन्होंने दो रिसस बंदरों पर प्रयोग किया, एक में यह आर एच चौकोर आकृति पाया गया जिसे आर एच पॉजिटिव कहा गया और दूसरे में यह नहीं पाया गया जिसे आर एच नेगेटिव कहा गया। उन्होंने देखा कि रक्त में ए, बी, ओ रक्त वर्ग के अलावा एक और फैक्टर उपस्थित होता है जिसे Rh factor बोला गया। इसी के आधार पर विनर ने रिसस बंदर और मनुष्य में एक प्रतिजन यानी एंटीजन की खोज की जिसे उन्होंने Rh factor का नाम दिया। जैसा कि दोस्तों 85% व्यक्तियों में ए, बी और ओ के अलावा आर एच पॉजिटिव उपस्थित होता है, यानी Rh factor उपस्थित होता है जिसे आर एच पॉजिटिव कहते हैं। एंड 15% व्यक्तियों में आर एच उपस्थित नहीं होता है, यानी आर एच निगेटिव होते हैं, ओनली 15%, 85% में उपस्थित होता है। एंड दोस्तों आर एच पॉजिटिव वाला व्यक्ति आर एच पॉजिटिव वाले को ही रक्त दे सकता है, वरना आर एच पॉजिटिव और आर एच नेगेटिव देने पर आदमी की मौत हो जाती है। जैसे कि दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि इसमें सर्वदाता कौन है, यूनिवर्सल डोनर कौन है। जैसा कि दोस्तों इसमें ओ नेगेटिव जो है वो सर्वदाता है, सबको रक्त दे सकता है ओ नेगेटिव, क्योंकि इसमें ए, बी और आर एच तीनों वर्ग उपस्थित नहीं होता है, तीनों एंटीबॉडीज नहीं पाया जाता है इसमें।
इसलिए ओ जो है सबको रक्त दे सकता है, क्योंकि इसमें कोई भी प्रतिजन, ओ में कोई प्रतिजन ए, बी और आर एच तीनों प्रतिजन यानी कि एंटीजन अनुपस्थित होता है, इसलिए यह सबको रक्त दे सकता है। जैसा कि दोस्तों ध्यान देने वाली बात यह है कि जैसे डायरेक्ट पूछिएगा कि सर्वदाता कौन है तो ओ हो जाएगा। अगर ओ पॉजिटिव ओ नेगेटिव दिया रहेगा तो उसमें सर्वदाता आपका यूनिवर्सल डोनर हो जाएगा ओ नेगेटिव, इसको ध्यान में रखिएगा। एंड सर्वग्राही यूनिवर्सल रिसिपिएंट कौन है तो ए बी पॉजिटिव है, ए बी पॉजिटिव है, क्योंकि इसमें एंटीजन ए, बी और आर एच तीनों उपस्थित होता है, ठीक है। एंड दोस्तों ये तो हुआ Rh factor के बारे में। इसके बारे में थोड़ा और जान लेते हैं। जैसे कि रक्त की एक बीमारी होता है जिसे हम इरिथ्रोब्लास्टोसिस बोलते हैं। यदि मेल पॉजिटिव और फीमेल नेगेटिव का विवाह हो गया, इससे उत्पन्न संतान में केवल एक ही संतान जीवित रहती है। इसके बाद वाला संतान दो तीन महीने में पेट में ही मर जाएगा या पैदा होते ही मर जाएगा, क्योंकि जब बच्चा माँ के पेट में रहता है तो उसमें जो इम्यूनिटी सेल यानी जो झिल्ली में रहता है, जब वो फटता है तो माँ का जो पॉजिटिव नेगेटिव होता है, पिता का पॉजिटिव होता है, दोनों मैच कर जाता है, जिससे वो बच्चा मर जाता है। इस घटना को एरिथ्रोब्लास्टोसिस कहा जाता है। इसलिए इसमें प्री मेच्योर डिलीवरी होता है, यानी कि माँ के पेट से नौ महीने के पहले ही बच्चे को निकाल दिया जाता है। इस चीज को प्री मेच्योर डिलीवरी कहा जाता है। तो दोस्तों आज हमने जाना blood group and R H factor के बारे में। आई होप कि दोस्तों आपको समझ में आया होगा, इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज्यादा से ज्यादा दोस्तों शेयर कीजिए। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।